बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Sir Saud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए सिक्वल पार्ट लेके आया हूँ। Solution of Ecat past paper series कर रहे हैं, N.e.d का 2015 का पेपर सॉल्व कर रहे हैं और आज के mcqs हैं mcqs नंबर 6। कह रहा है when the axis of an ellipse, ellipse की एक्सिस यानी कि मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस की बात कर रहा है, लाइज मौजूद है on the axis of the coordinates. Axis of the coordinates से मुराद ये होती है कि हमारे पास एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को एक्सिस ऑफ द कोऑर्डिनेट्स कहते हैं। सबसे पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, ये हमारा वाई एक्सिस। अब क्या रहा है, एलिप्स ड्रॉ करें जिसके axis lies on the axis of the coordinates, इस एक्सिस ऑफ द कोऑर्डिनेट्स यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पर मौजूद हो। देन द ग्राफ, जब ग्राफ बनेगा ऑफ एन एलिप्स का, इज सिमेट्रिकल अबाउट, कैसे होगा सिमेट्रिक? एक्स एक्सिस से सिमेट्रिक होगा, वाई एक्सिस से होगा, both X and Y axis होगा या ओरिजिन से होगा। पहले तो हम ये ड्रॉ करते हैं इस एक एलिप्स इस तरीके से, ये इसका ओरिजिन है। अब आपको याद है, देखिए सिमेट्रिक का मतलब ये होता है कि बिल्कुल बराबर बराबर डिवाइड होना, तकसीम होना। जब आप ये मेजर एक्सिस होगी, ये माइनर एक्सिस होगी, ठीक है, तो आप इसको जब एक्सिस पर ड्रॉ करेंगे तो इसका बिल्कुल आधा पार्ट इधर आएगा और आधा पार्ट इधर आएगा, यानी कि अलोंग वाई एक्सिस भी होगा, अलोंग एक्स एक्सिस भी होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट ऑप्शन होगा कि ये आधा आधा डिवाइड होगा एक्स एक्सिस में भी और वाई एक्सिस में भी। तो इसका मतलब ये है कि C option is the right option. ये देखिए पूरा पूरा हाफ हाफ डिवाइड हो रहा है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में। तो ये तो जनाब सिर्फ और सिर्फ थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट था जो आपसे पूछा गया। अब नेक्स्ट mcqs की जानिब बढ़ते हैं। नेक्स्ट mcq 7 है। इफ एक मैट्रिक्स दिया हुआ है 2 3 1 K is a singular matrix है, then the value of K, K की वैल्यू मालूम करनी है आपने। आपको मालूम है कि, अ, जो सिंगुलर मैट्रिक्स होता है उसका डिटर्मिनेंट हमेशा ज़ीरो होता है, उसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो होता है। डिटर्मिनेंट कैलकुलेट कर लेते हैं हम।
यहाँ पर टू वन थ्री के डिटरमिनेंट ज़ीरो के बराबर रख के इसको डायगोनल को मल्टीप्लाई करें, two of k minus three one ज़ा three is equal to zero, two k is equal to three, two multiply कर रहा है उधर जाके डिवाइड करेगा, थ्री बाई टू के की वैल्यू आ जाएगी और अपने ऑप्शन से मैच करेंगे तो थ्री बाई टू आपके पास ऑप्शन नंबर बी से मैच कर रही है वैल्यू और इसको राइट टिक कर दीजिएगा। सोल्यूशन को साथ साथ नोट डाउन करते रहें। इसके बाद हम एट mcqs की जानिब बढ़ते हैं। एट mcqs है, if z is equal to cos theta plus iota sin theta, यानी कि कॉम्प्लेक्स नंबर दिया हुआ है, देन मॉडुलस ऑफ z आपको कैलकुलेट करना है। अब इसके लिए हम ये काम करते हैं, पहले मैं इसको रिमूव करता हूँ। हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स नंबर है वो z is equal to cos of theta plus iota sine of theta है। हमें इसका मॉडुलस कैलकुलेट करना है। मॉडुलस कैलकुलेट करने का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, under root x square plus का वाई स्क्वायर। एक्स स्क्वायर क्या होता है, वो रियल पार्ट होता है और वाई जो है इमेजिनरी पार्ट होता है। अब यहाँ पे देखिए ज़रा, modulus z under root x क्या है, कॉस थीटा, कॉस थीटा के स्क्वायर प्लस आयोटा हटाएं, साइन थीटा का स्क्वायर कर दें, under root cos square of theta plus का साइन स्क्वायर ऑफ थीटा। ये फॉर्मूला होता है वन के बराबर और वन का स्क्वायर रूट निकालेंगे तो वन का स्क्वायर रूट वन होता है, इसका मतलब इसका मॉडुलस जो है वो वन के बराबर आएगा। ऑप्शन नंबर बी से मैच कर रहा है, बी ऑप्शन को टिक कर दीजिएगा, आपका एमसीक्यू सॉल्व हो गया। इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट mcqs नाइन की जानिब। इसमें कह रहा है if one comma m comma twelve minus m is in a G P, G P में है ये तीन नंबर, देन फाइंड एम, एम की वैल्यू मालूम करनी है आपने। अब इसको मैं सॉल्व करूंगा। अब यहां पर तीन नंबर्स हैं, वन एम ट्वेल्व माइनस एम। उसने कह दिया ये जीपी में, जीपी की खास शर्त क्या होती है? खास शर्त यह होती है कि इसका कॉमन रेशियो बराबर होता है। अगर हम सेकंड टर्म को फर्स्ट टर्म से डिवाइड करें, यानी कि m upon one is equal to, तो इसका आंसर बराबर आएगा थर्ड टर्म को सेकंड टर्म से डिवाइड करने के बाद, तो twelve minus m over m हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये m क्रॉस m से होगा, m स्क्वायर हो गया, ये वन से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व माइनस एम हो गया। इन तमाम टर्म्स को आप शिफ्ट करेंगे इधर तो ये आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल जाएगी m square plus m minus twelve is equal to zero. अब देखिए यहाँ पर आप इसके मिडिल टर्म ब्रेक करेंगे और फैक्टर्स बनाएंगे। इसको जो है शॉर्टकट तरीके से सॉल्व करते हैं। ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, बीच में क्या है प्लस का वन, <clears throat> तो इसका मतलब है यहाँ पे हम इसके दो टुकड़े ऐसे बनाते हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व आ जाए और प्लस या माइनस करने पे प्लस का वन एम आ जाए। तो इस प्लस के वन एम को मैं जो है फैक्टराइज करूँगा तो क्या करूँगा मैं फोर और माइनस थ्री करूँगा, क्योंकि फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व हो जाएगा, फोर में से माइनस थ्री करूँगा तो प्लस का वन एम आ जाएगा। अब ट्रिक क्या है, change is a sign, sign change कर दीजिए, आपके पास m की वैल्यू सॉल्यूशन सेट में आ जाएंगी। क्या आएगी, माइनस फोर आएगा और प्लस थ्री आएगा। अब आपके पास m की वैल्यूज आ गई है, अपने ऑप्शन से मैच करें तो देखें minus four comma three, minus four comma three option number B से मिल रहा है, इसका मतलब है m की वैल्यूज ये आएंगी। इसको राइट टिक कर दीजिएगा और सोल्यूशन को नोट कर लीजिएगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं <clears throat> नेक्स्ट mcqs नंबर टेन की जानिब। टेन mcqs में कह रहा है if the equation of circle is x square plus y square minus two x minus two y plus three by two is equal to zero, then find the centre and radius. Centre और रेडियस दोनों मालूम करने हैं। आइए हम सेंटर और रेडियस कैलकुलेट करते हैं। हम यहाँ पे ये काम करते हैं कि हम पहले इक्वेशन लिख लेते हैं, x square plus y square minus का two x minus two y plus three by two is equal to zero. इसकी जनरल फॉर्म याद करें, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. Compare करेंगे, जी का कोफिशिएंट, एक्स का coefficient two g is equal to यहाँ पे माइनस टू हो जाएगा, टू से टू कैंसिल, जी की वैल्यू आ गई माइनस वन। फिर वाई का कोफिशिएंट वहाँ पे जो जनरल फॉर्म में होता है टू एफ होता है, यहाँ पे माइनस टू हो जाएगा, टू से two cancel, f is equal to minus one और सी कांस्टेंट की वैल्यू थ्री बाई टू हो जाएगी। अब पहले तो हम डिसाइड करते हैं इसका सेंटर। सेंटर के कोऑर्डिनेट्स होते हैं माइनस जी और माइनस एफ, तो जी और एफ की वैल्यू को माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस माइनस प्लस वन और प्लस वन आ जाएगा। अब रेडियस, रेडियस का फॉर्मूला होता है under root g square plus f square minus c. तो यहाँ देखिए जी आपके पास क्या है, माइनस वन, माइनस वन के स्क्वायर करेंगे प्लस वन हो गया, प्लस एफ क्या माइनस वन, माइनस वन के स्क्वायर करेंगे प्लस वन हो गया, माइनस सी, सी वैल्यू क्या है थ्री अपॉइंट टू है। अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं, मैं यहाँ पे रिमूव कर रहा हूँ। अब देखिएगा <clears throat> यहाँ पे radius one plus one two minus three upon two हो गया। एलसीएम लेके सॉल्व कर लें, R is equal to four minus three over two, तो यहाँ पे फोर माइनस थ्री वन हो गया ओवर टू। इसका स्क्वायर रूट कैलकुलेट करें, वन का स्क्वायर रूट वन होता है, रूट टू आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास आंसर वन कॉमा वन और वन अपॉन रूट टू आना चाहिए। अब ऑप्शंस में देखते हैं, तो ऑप्शन में आपको सी ऑप्शन नजर आ रहा है जो राइट है, वन कॉमा वन और वन अपॉन रूट टू, तो इसका मतलब है C option is the right option है। इसको टिक कर लिए, सोल्यूशन को आप नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। और स्टूडेंट्स इसके साथ ही हम अपना आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड करते हैं। मज़ीद नए mcqs के सोल्यूशन को जानने के लिए देखते रहिएगा Saud Solutions। इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन का बटन भी दबाएं, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।